हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B A B S C first year number theory and trigonometry से हम बात कर रहे थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। जी हाँ, selected short answer type questions की। तो आज बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारे पास क्या है इस लेक्चर सीरीज का, if A is congruent to B mod M then prove that A C is congruent to B D mod M where C is congruent to D mod M. ठीक है जी, तो करते हैं शुरुआत इसकी। सिंस हमारे पास गिवन क्या है, A is congruent to B mod M, ठीक है, and C is congruent to D mod M। ठीक है जी, ये हमारे पास है। हमें क्या दिखाना है, A C is congruent to B D mod M। ठीक है, तो इट मींस यहां से हम क्या कह सकते हैं, A is congruent to B D mod M है, इट मींस जो M है, M divides A minus B। ठीक है जी, तो M क्या करेगा, A माइनस बी को डिवाइड करेगा। दैट इज, इसको हम कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं क्या कि जो A माइनस बी है वो मेरे पास किसी न किसी इंटीजर पे जाएगा। हाँ जी, A minus B is equal to M K one. Same इसी प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं, जो M है वो डिवाइड्स करता है जी किसको, C माइनस डी को। ठीक है, दैट इज हम इसको कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं, जो C माइनस डी है वो मेरे पास क्या आएगा, एम के टू। हाँ जी, ये मेरे पास क्या आया, एम के टू आ गया। ठीक है, इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर वन, इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अब बात करते हैं, हमें निकालना है A C is congruent to B D mod M, तो हम A C minus B D लेके चलते हैं। Now A C minus B D, क्या मैं इसको कुछ ऐसे लिख दूं, ए सी माइनस इसके अंदर बी सी ऐड कर दूं और बी सी सब्ट्रैक्ट कर दूं, तो B C plus B C minus B D. ठीक है, ऐसा काम मैंने क्यों किया, ताकि मैं ऐसी फॉर्म बना सकूं। ठीक है, मैं क्या कर सकूं, ऐसी फॉर्म बना सकूं, राइट। तो ए सी माइनस बी डी मेरे पास है, तो यहां से सी कॉमन आ जाएगा, हाँ जी, अंदर बचेगा ए माइनस बी प्लस के, यहां से बी कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा सी माइनस डी, और c into A minus B की वैल्यू मेरे पास क्या इक्वेशन वन से एम के वन। ठीक है जी, बी सी माइनस डी की वैल्यू क्या है इक्वेशन टू से M K two, using equation one and two. हमने यहाँ पे इक्वेशन वन और टू का यूज कर लिया, राइट। अब यहां से मेरे पास m यहाँ पे है, m यहाँ पे, तो m कॉमन आ जाएगा, हाँ जी, m कॉमन आ जाएगा, तो मेरे पास यहाँ पे क्या बचेगा, c के वन प्लस के बी के टू, और इसको मैं कुछ और मान लेता हूं कि मान लिया मैंने क्या एम एल के इक्वल है। ठीक है जी, where L is equal to C K one plus K B K two. ठीक है, ये मेरे पास आ गया, तो एम एल मेरे पास आ गया, तो इट मीन्स यहां से क्या आ गया, जो एम है वो ए सी माइनस बी डी को किसी इंटीजर एल पे डिवाइड करता है। हाँ जी, तो यहां से लिख सकते हैं देयरफॉर, यानी दिस इंप्लॉयज जो एम है वो डिवाइड करेगा ए सी माइनस बी डी को, ठीक है जी। तो देयरफॉर अब लिख सकते हैं यहाँ से जो ए सी है is congruent to B D mod M. बस ये हमें शो करना था और हमारा काम खत्म हो गया, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसका हमारे पास क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन 14 मेरे पास find the remainder when 2 raise to power 20 is divisible by 7, ठीक है जी। 2 रेज टू पावर 20 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिमाइंडर क्या आएगा उसकी बात करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ से क्या करते हैं, हेयर जो 2 है वो कॉन्ग्रुएंट होता है 2 मोड 7 के, ठीक है जी। 2 की पावर 1 मेरे पास क्या आएगा, 2 आएगा। 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, 2 आएगा। यहाँ लिखेंगे हम रिमाइंडर, ठीक है। 2 की पावर 2 करते हैं तो मेरे पास 4 आता है, 4 क्या है, 7 से छोटा है तो रिमाइंडर 4 ही आएगा। फिर 2 की पावर 3 करते हैं, वो मेरे पास क्या आएगा, यहाँ से 8 आएगा। 8 को मैं क्या करूँ, 7 से रिड्यूस करता हूँ, ठीक है। 7 से डिवाइड करके जो रिमाइंडर आएगा वो रिमाइंडर मेरे पास क्या आएगा जी, यहाँ पे 1 मोड 7, 1 आ जाएगा रिमाइंडर, ठीक है। तो 2 की पावर 3 करने पे मेरे पास जो रिमाइंडर आया है वो मेरे पास 1 आ गया, ठीक है। इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2 और इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर 3, ठीक है जी। अब मुझे क्या करना है, मुझे जाना है 2 की पावर 20 तक, ठीक है। जो 20 है वो 3 से डिवाइड तो नहीं होता, लेकिन उससे पहले एक नंबर है 18, वो 3 से डिवाइड होता है, कितने पे, 6 पे डिवाइड होता है। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन 3 की पावर को 6 से रेज कर देंगे, ठीक है। Raising equation 3 to the power 6, ठीक है जी। 6 पावर रेज करेंगे तो मेरे पास कितना हो जाएगा यहाँ पे, 2 की पावर 3 उसकी पावर 6, दैट इज ये बनेगा मेरे पास 2 की पावर 18 इज कॉन्ग्रुएंट टू 1 की पावर 18, 6 करेंगे तो क्या आएगा, 1 आएगा, मोड 7। ये मेरे पास होगी इक्वेशन नंबर 4। तो मेरे पास 2 की पावर 18 तक आ चुका है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए 2 की पावर 20। तो मैं इसको 2 की पावर 2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास 20 बन जाएगा, हाँ जी। और 2 की पावर 2 मेरे पास कहाँ पे है, इक्वेशन 2 के अंदर है। तो मल्टीप्लाइंग इक्वेशन 2 एंड 4 वी गेट, तो 2 की पावर 2, 2 की पावर 18, तो मेरे पास 2 की पावर 20 इज कॉन्ग्रुएंट टू 4 के मल्टीप्लाई 1 के साथ, तो क्या आएगा 4 मोड 7, ठीक है जी। देयरफॉर व्हेन 2 की power 20 is divided by 7 we get 4 as remainder. जो 4 है वो हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका रिमाइंडर आ जाएगा, ठीक है जी। जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की, ठीक है।
Question number 15 हमारे पास क्या है जी, find the remainder when 2 raise to power 48 is divisible by 105। अब देखो जो 105 है ये नंबर थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, ठीक है, हम इससे डिवाइड करेंगे तो हमारे लिए काम आसान नहीं रहता, तो हम क्या करते हैं इस 105 के फैक्टर कर लेते हैं, ठीक है जी। क्या करते हैं, प्राइम फैक्टर कर लेते हैं 105 के। तो मेरे पास क्या बनेगा, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह और सात, ठीक है, ये मेरे पास बनता है। 105 के फैक्टर मेरे पास ये बन गए, ठीक है जी। अब हम क्या करेंगे, हम मोड 3 करेंगे, मोड 5 करेंगे, मोड 7 करेंगे, यानी 2 की पावर 48 को 2 से 3 से डिवाइड करेंगे, 5 से डिवाइड करेंगे, 7 से डिवाइड करेंगे, ठीक है, और लास्ट में इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है जी, क्योंकि यहाँ हमारे पास क्या को प्राइम numbers हैं, राइट। तो अब यहाँ पे बात करेंगे 2 raise to power 1 is congruent to 2 mod 3, ठीक है, और 2 रेज टू पावर 2 करता हूं मैं तो मेरे पास क्या आएगा, 2 रेज टू पावर 2 4 आएगा, 3 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा 1 मोड 3, ठीक है जी। इसको मैं मान लेता हूं यहाँ पे इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2, ठीक है। अब मेरे पास ये आ गया। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहां से पावर पहुंचानी है कहां तक, 48 तक, ठीक है जी, 48 तक लेके जानी है। तो मुझे कितनी पावर और चाहिए यहाँ पे, 24 पावर कर दूं मैं इसकी, तो मेरे पास कितनी आ जाएगी, 48 बन जाएगी, ठीक है। तो raising equation 2 the power 24, तो यहां से मेरे पास 2 की पावर 2 42 40, यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास 24 is congruent to 1 की पावर 24 मोड 3, और ये मेरे पास क्या बन जाएगा, 2 रेज टू पावर 48, 1 की पावर 24 1 मोड 3। इसको नाम देता हूँ इक्वेशन नंबर 3 का, ठीक है। इसी प्रकार से हम क्या करते हैं, 2 raise to power 1 is congruent to 2 mod 5, ठीक है, 2 raise to power 1 congruent to 2 mod 5, ठीक है जी। 2 raise to power 2 congruent to 4 mod 5, 2 raise to power 3 congruent to मेरे पास यहाँ से 8 आएगा और 8 को 5 से रिड्यूस करूंगा तो यहाँ से कितना मिलेगा, 3 मिलेगा, मोड 5। तो कुछ और करते हैं, एक पावर और बढ़ा लेते हैं, 2 रेज टू पावर 4 करेंगे तो 16 बनेगा, 16 को जब 5 से रिड्यूस करेंगे तो मेरे पास बचेगा रिमाइंडर 1, ठीक है। अब मुझे यहाँ से पावर कितनी करनी है इसकी, इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर 4 है, तो इसकी पावर कितनी करूँ मेरे पास 48 बन जाए। हाँ जी, 4 से इसको डिवाइड करें तो कितना आएगा, 12 आएगा, तो इसकी पावर क्या करता हूँ, 12 कर देता हूँ। Raising equation 4 to power हमारे पास इसकी पावर फोर और ये ट्वेल्व, ठीक है जी। तो टू की पावर फोर उसके पावर ट्वेल्व करेंगे तो फोर मल्टीप्लाई ट्वेल्व कितना होता है, फोर्टी एट होता है। तो मेरे पास two raise to power forty eight is congruent to one की पावर कर लो आप ट्वेंटी ट्वेल्व, तो कितना आएगा, वन ही आएगा। इसको नाम दिया इक्वेशन नंबर फाइव का, ठीक है जी। हमने फाइव के लिए काम कर लिया, अब काम करेंगे सेवन के लिए। And two raise to power one is congruent to two mod seven, two raise to power is congruent to two two जा फोर मोड सेवन, और two raise to power three is congruent to one mod seven, क्योंकि एट आएगा, एट को डिवाइड करेंगे सेवन से तो रिमाइंडर मेरे पास कितना बचेगा, वन बचेगा। अब मैं थ्री है तो इसकी पावर कितने रेज करूं कि मेरे पास फोर्टी एट बन जाए, ठीक है जी। तो यहाँ से पावर सिक्सटीन रेज कर दूं, raising equation six to the power sixteen, तो मैं मेरे पास से बनेगा two raise to power forty eight is congruent to one की पावर सिक्सटीन करेंगे तो वन मोड सेवन, तो ये मेरे पास होगी इक्वेशन नंबर सेवन, ठीक है जी। अब बात करें किससे, इक्वेशन नंबर मेरे पास थ्री से, इक्वेशन नंबर फाइव से और इक्वेशन नंबर सेवन से। From equation three, five and seven, तो यहाँ से मेरे पास two raise to power forty eight is congruent to, remainder check करो, वन वन वन, तो मेरे पास वन मोड यहाँ पे आएगा मेरे पास एलसीएम किसका, थ्री का, फाइव का, सेवन का, ठीक है जी। तो two raise to power forty one is congruent to one mod three five seven का एलसीएम कितना आएगा, एक सौ पाँच। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, जो रिमाइंडर है वो मेरे पास क्या आ गया जी, वन आ गया। Therefore when two raise to power forty eight is divided by one zero पाँच, we get remain, we get one as remainder. तो यहाँ से जो रिमाइंडर मिलेगा वो हमें क्या मिलेगा जी, वन के इक्वल मिल जाएगा, ठीक है। देखो हमने कितनी बड़ी पावर को सोल्व कर दिया, उसका रिमाइंडर फाइंड कर लिया। जल्दी से नोट कर लो, फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे पास find x such that x is congruent to seven mod five. तो हमें यहाँ पे x की वे सभी वैल्यूज फाइंड करनी है जो इसके कॉन्ग्रुएंट हो जाए, ठीक है जी। तो गिवन मेरे पास क्या है, x is congruent to seven mod five. तो इट मीन्स क्या है मेरे पास, जो x माइनस सेवन है वो क्या है जी, इज डिविजिबल बाय फाइव।
ठीक है, x माइनस सेवन मेरे पास क्या है, फाइव से डिविजिबल है, फाइव से डिविजिबल है तो इसको लिख सकता हूँ x minus seven is equal to five k, where k belongs to Z. K मेरे पास क्या है, इंटीजर नंबर है, ठीक है जी। X minus seven is equal to five k आ गया, किसी न किसी नंबर पे गया है, ठीक है जी। तो मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए x की वैल्यू। तो मैं क्या करता हूँ, x is equal to seven plus five k, ये मेरे पास आ गया, ठीक है जी। X is equal to seven plus five k. अब यहाँ पे क्या करेंगे, k के प्लेस पे वैल्यूज पुट करेंगे, putting k is equal to zero one two three and so on, minus one minus two minus three and so on, ठीक है जी। सभी नेगेटिव भी पॉजिटिव भी और जीरो भी, हम ये वैल्यूज पुट करेंगे। तो यहाँ से मेरे पास जो x आएगा वो क्या आएगा, जब k की वैल्यू जीरो होगी तो x की वैल्यू कितनी आएगी जी, सेवन। जब k की वैल्यू वन होगी तो सेवन प्लस फाइव कितना आएगा, ट्वेल्व। जब k की वैल्यू टू होगी ten plus seven seventeen and so on. जब k की वैल्यू माइनस वन होगी तो बनेगा टू, जब k की वैल्यू माइनस टू होगी तो बनेगा माइनस के थ्री, ठीक है जी। फाइव टू टेन माइनस और सेवन माइनस टेन माइनस के थ्री। फिर जब वैल्यू थ्री होगी यहाँ पे माइनस थ्री तो माइनस के फिफ्टीन प्लस सेवन तो माइनस का एट एंड सो ऑन, ठीक है जी। ये मेरे पास क्या आ जाएंगी, x की रिक्वायर्ड वैल्यूज आ जाएंगी। जब हम क्या करेंगे, x कॉन्ग्रुएंट होगा हमारे पास सेवन मोड फाइव के। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन सेवनटीन क्या है, if a is odd so that a square is congruent to one mod eight, ठीक है जी। हमारे पास अब क्या दिया हुआ है, जो a है वो कैसा नंबर है, ओड नंबर है, ठीक है। Since a is an odd number, जो ओड नंबर है, ओड नंबर हमारे पास किस टाइप के होते हैं, टू के प्लस वन के टाइप के होते हैं, ठीक है जी। And it can be written as, इसको लिख सकते हैं हम a is equal to two k plus one, where जो k है वो बिलोंग करेगा मेरे पास z से, ठीक है जी। ये मेरे पास आ गया, ओके। अब मुझे क्या करना है, स्क्वायर ऑफ ए स्क्वायर, ठीक है जी, a का स्क्वायर, तो यहाँ स्क्वायर बोथ साइड करेंगे तो a square is equal to two k plus one इसका स्क्वायर, तो मेरे पास बनेगा four k square plus one plus four k, ठीक है जी। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं हम, फोर के कॉमन निकाल दूं तो अंदर मेरे पास बचेगा यहाँ से के, और ये बचा है मेरे पास प्लस वन और प्लस वन, ठीक है। ये मेरे पास आ गया ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है जी। अब देखो ध्यान से, ये के है, ये के प्लस वन है, तो ये यहाँ पे क्या है, दो कंजक्टिव इंटीजर्स हैं, ठीक है। We know that Product of two consecutive integers is divisible by two factorial, that is 2। ठीक है जी, 2 फैक्टोरियल से डिविजिबल होता है product of two consecutive integers की। ठीक है, अब मेरे पास टू कंसेक्यूटिव इंटीजर की प्रोडक्ट 2 से डिविजिबल है, इट मींस ये किसी न किसी मल्टीपल पे होगी, किसी न किसी नंबर पे डिवाइड होगी। ठीक है जी, तो मैं इसको लिख सकता हूँ यहाँ से therefore a square is equal to four into two m. ठीक है जी, मैंने मान लिया इसको टू एम प्लस के वन, ये किसी न किसी नंबर पे जाएगी, मान लीजिए वो एम पे चलेगी 2 से डिवाइड होकर के। ठीक है जी, तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, एट एम प्लस के वन ए स्क्वायर। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं हम, a square minus one is equal to eight m. हाँ जी, a square minus one is equal to eight m. क्या अब इसको हम ये कह सकते हैं कि जो ए स्क्वायर माइनस वन है वो 8 से डिविजिबल है, that is a square minus one is divisible by 8। जो ए स्क्वायर माइनस वन है वो 8 से डिविजिबल है। ठीक है जी, 8 से डिविजिबल है तो बाई डिविजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है जी, डिविजिबिलिटी थ्योरम से, डेफिनेशन से, therefore by definition of divisibility, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो ए स्क्वायर होगा वो कॉन्ग्रुएंट होगा 1 मोड 8 के। ठीक है, ए स्क्वायर माइनस वन है तो ए स्क्वायर कॉन्ग्रुएंट होगा 1 मोड 8 के। यही हमें प्रूव करना था। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट हमारे पास question number 18, find the number of incongruent solution of the linear congruency 10x congruent to 3 mod 5। Given हमारे पास क्या है, 10x is congruent to 3 mod 5। इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर 1। ठीक है जी, compare equation 1 with ax is congruent to b mod c। ठीक है, मोड इसको c की बजाय मैं इसको m लिख देता हूँ यहाँ पे, b मोड m। ठीक है जी, तो हमारे पास यहाँ से क्या मिलेगा, a is equal to 10, b is equal to 3 और m is equal to 5। अब क्या निकालते हैं, जी सी डी निकालेंगे किसकी, a की और m की। ठीक है जी, तो जी सी डी ऑफ a और m, यानी जी सी डी ऑफ किसकी, 10 की और 5 की, ये मेरे पास कितनी आती है, 5 आती है। और जो 5 है वो क्या है जी, डज नॉट डिवाइड 3, 5 3 को डिवाइड नहीं करता। It means there is no solution. तो यहाँ पे हमारे पास इसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, 19 हमारे पास है if G C D of A और पी की 1 है, जी सी डी ऑफ बी और पी की 1 है, then so that A raise to power P minus one minus B raise to power P minus one is multiple of P. P का मल्टीपल है हमारे पास, where P is prime number, ठीक है जी। तो करते हैं सोल्व इसको। गिवन मेरे पास क्या है, जी सी डी ए पी की 1 के इक्वल है, ठीक है जी, एंड जी सी डी बी पी की मेरे पास क्या है, 1 के इक्वल है। जी सी डी अगर दो numbers के 1 के इक्वल है तो हम यूज करते हैं फर्मेट्स थ्योरम का। Therefore by Fermat's theorem, Fermat's theorem क्या कहती है कि जो a raise to power p minus one is congruent to one mod p, ये होता है हमारे पास, ठीक है। फर्मेट्स थ्योरम से अगर जी सी डी 1 के इक्वल है तो a raise to power p minus one, एक पावर कम करेंगे वो कॉन्ग्रुएंट आएगा 1 मोड पी के, ठीक है जी। इसको मान लेता हूं मैं इक्वेशन नंबर 1। सिमिलरली करके मैं दूसरा लिख सकता हूँ, बी ओ पी है, इसकी जी सी डी मेरे पास 1 के इक्वल है, तो फर्मेट्स थ्योरम से ही क्या बनेगा, b raise to power p minus one is congruent to 1 mod p. ये मेरे पास आ गया इक्वेशन नंबर 2। निकालना क्या है हमें, हमें निकालना है a raise to power p minus one minus b raise to power p minus one. तो now equation 1 minus equation 2 we have, तो हमें यहां से क्या मिलेगा, a raise to power p minus one minus b raise to power p minus one is congruent to 1 minus 1 0 mod p, ठीक है, ये मेरे पास आ गया। तो therefore a raise to power p minus one minus b raise to power p minus one is divisible by p. ये नंबर क्या है जी, p से डिविजिबल है, p से डिविजिबल है, और हम कह सकते हैं जो a raise to power p minus one minus b raise to power minus one is multiple of p। बस हमें यही तो शो करना था इसके अंदर, ठीक है जी। जल्दी से नोट कर लीजिए, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं यहाँ पे वेयर p इज प्राइम, ठीक है, यहाँ पे p हमारे पास क्या था, प्राइम नंबर था। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 20।
तो क्वेश्चन 20 मेरे पास, so that square of every number is of the form three m और थ्री एम प्लस वन। ठीक है जी, ये कहता है कि शो करो जो स्क्वायर है एवरी नंबर का is of the form three m और थ्री एम प्लस के वन। तो हम यहाँ से क्लेम करते हैं जो स्क्वायर है इसका एवरी नंबर का वो इस फॉर्म का नहीं होता। ठीक है जी, एवरी नंबर को हम यहाँ पे ऐसे नहीं लिख सकते। अगर यहाँ पे बात करता इंटीजर की और इंटीजर में भी सिर्फ पॉजिटिव इंटीजर की बात करता तो हम यहाँ पे काम कर सकते थे। ठीक है जी, उसको लिख सकते थे हम थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म का। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कहा इन्होंने एवरी नंबर को, एवरी नंबर को तो हम ऐसा नहीं लिख सकते। ठीक है जी, तो every number can not be written in the written as in the form of three m और three m plus one. Every number इस फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता। ठीक है जी, क्यों नहीं लिखा जा सकता? एक एग्जाम्पल ले, ले सकते हैं हम। एग्जाम्पल लेट हमारे पास नंबर क्या लेते हैं, n is equal to one by two ले लेते हैं। ठीक है जी, वन बाई टू मेरे पास इस फॉर्म का नहीं लिखा जा सकता, तो it can not be written as three m और थ्री एम प्लस वन फॉर्म। तो इसको हम थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में नहीं लिख सकते। ठीक है जी, वन बाई टू है, नहीं लिख सकते इसको हम ऐसा। अगर यहाँ पे इंटीजर की बात करता, पॉजिटिव इंटीजर की बात करता तो हम लिख सकते थे। तो ये छोटी सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, कुछ बच्चे क्या करेंगे, उन्होंने इस चीज़ का प्रूफ क्रैम किया होता अच्छे से, बस ये दिख गया कि हाँ थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म का है, बस लिखना शुरू कर देते हैं और बाद में पता चलता है ये क्या हो गया, ऐसा तुमने सोचा भी नहीं था, हम तो ठीक करके आए थे। फिर कहेंगे टीचर्स ने ना पेपर है वो अच्छे से चेक नहीं किया। आप ये नहीं देखेंगे कि गलती मेरी हुई है। ठीक है, तो ध्यान से देखना चीज़ों को, ध्यान से पढ़ना है कि यहाँ पे इन्होंने बोला क्या है। ठीक है, इन्होंने कहा एवरी नंबर को, अगर यहाँ पे इंटीजर की बात करता, पॉजिटिव इंटीजर की बात करता तो हम उसको लिख सकते थे। ठीक है जी, बट इसको हम नहीं लिख पाएंगे। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 21।
So that 5 raised to power 10 minus 3 raised to power 10 is divisible by 11। अब देखो ध्यान से, जो पावर है 10 वो क्या है, इससे एक कम है। जो 10 है वो क्या है, इससे एक कम है, ठीक है जी, एक कम है तो हम यहाँ पे फर्मेट थ्योरम का यूज करेंगे। अभी हमने प्रूफ किया था, देखो ये रहा a raised to power p minus one, b raised to power p minus one, जहाँ पे क्या था, p था, ठीक है जी। और ये भी क्या है, p नंबर है, प्राइम नंबर है, ठीक है जी, प्राइम नंबर होना चाहिए, प्राइम नंबर। तो यहाँ पे हमारे पास हेयर जो जीसीडी है 5 की और 11 की, वो क्या मेरे पास 1 है, एंड जो जीसीडी मेरे पास 3 की और 11 की, वो मेरे पास क्या है, 1 के इक्वल है, एंड 11 इज ए प्राइम नंबर, ठीक है, ये काम प्राइम नंबर के लिए करती है। तो मेरे पास 5 11 जीसीडी 1 है, तो देयरफॉर बाय फर्मेट थ्योरम, तो फर्मेट थ्योरम मेरे पास क्या कहेगी यहाँ पे, जो p रेज टू पावर यानी 5 raise to power 11 minus 1 congruent होगी किसके, 1 मोड 11 के, ठीक है। तो 5 raise to power 11 minus 1 कितना होता है जी, 5 रेज टू पावर 10 कॉन्ग्रेंट होगी किसके, 1 मोड 11 के। इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर 1। तो क्या सिमिलरली करके मैं इसके लिए लिख सकता हूँ 3 raise to power 10 is congruent to 1 mod 11, ठीक है। इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर 2। मेरे पास इक्वेशन नंबर 1 हो गई है, इक्वेशन नंबर 2 हो गई है। हमें शो क्या करना है, हमें शो करना है this 5 raise to power 10 minus 3 raise to power 10। Now equation 1 minus equation 2 we get, तो मेरे पास यहाँ से आएगा 5 raise to power 10 minus 3 raise to power 10 is congruent to 1 minus 1 0 mod 11। तो इट मीन्स यहाँ से क्या आ गया, this implies 5 raise to power 10 minus 3 raise to power 10 is divisible by 11, ठीक है जी। हमें यही शो करना था, हाँ जी हमें यही शो करना था। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 22, find phi n for n is equal to 68। हमें क्या करना है जी, फाई एन फाइंड करना है। फाई ऑफ एन मेरे पास क्या होता है, यूलर फंक्शन होता है, ठीक है जी, यूलर फंक्शन या टोशेंट फंक्शन भी बोलते हैं इसको। तो इसको कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहला काम हमें करना क्या है, 68 के प्राइम फैक्टर्स कर लेने हैं, ठीक है जी। तो 68 के प्राइम फैक्टर मेरे पास क्या बनेंगे, 34 2 17, तो 17 से 1, तो मेरे पास 68 के प्राइम फैक्टर बने 2 raise to power 2 into 17 raise to power 1। अब हमें निकालना क्या, हमें निकालना जी यूलर फंक्शन 568। तो 568 मेरे पास क्या बनेगा, 2 raise to power 2 minus 2 raise to power 1, 17 raise to power 1 minus 17 raise to power 0, 2 raise to power 2 4 minus 2 सेवनटीन माइनस वन, तो ये बनेगा चार में से दो गए दो और सत्रह में से एक सोलह, तो ये बना मेरे पास बत्तीस। ठीक है जी, ये हमारा क्या आ गया यूलर फंक्शन फाइव सिक्सटी एट। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की। तो ट्वेंटी थ्री मेरे पास कुछ ऐसा ही है, सेम फाइव एन फाइंड करना है for n is equal to four sixty two के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, फोर सिक्सटी टू के प्राइम फैक्टर्स करते हैं, टू थ्री वन, और ये मेरे पास टू थ्री वन इलेवन से जाएगा, इलेवन से मेरे पास इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन वन जा ये थ्री और सेवन, ये मेरे पास आएगा इसके प्राइम फैक्टर्स। तो जो फोर सिक्सटी टू है इसको हम लिख सकते हैं two multiply three multiply seven multiply eleven. ठीक है जी, हमें निकालना फाइव फोर सिक्सटी टू, ये मेरे पास क्या होगा, टू में से एक माइनस करना, यानी टू की पावर वन है तो टू की पावर जीरो माइनस करना है, टू की पावर जीरो क्या होता है, वन होता है, यहाँ पावर वन है तो, तो जितनी पावर दे रखी हो उससे एक पावर कम, ठीक है जी, माइनस कर दो। तो यहाँ मेरे पास क्या बनेगा, two minus one, three minus one, seven minus one, eleven minus one. तो two minus one one, three minus one two, seven minus one six, eleven minus one ten, तो two six twelve, twelve ten, one twenty. तो ये हमारा क्या आ गया जी, इसका आंसर आ गया। तो यहाँ पे जो यूलर फंक्शन है उसको हम इस टाइप से सोल्व करते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर मेरे पास क्या है, define Euler's function with example. अब यूलर फंक्शन को डिफाइन करना है और एग्जाम्पल देना है। ठीक है जी, तो Euler functions phi n for all positive integers n के लिए, ठीक है जी, ये डिफाइन किसके लिए है, ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स, ठीक है, by phi of n is equal to one, phi n की वैल्यू वन डिफाइन है for n is equal to one के लिए, ठीक है जी, and for n greater than one के लिए फाई एन मेरे पास क्या है जी, number of positive integers less than n, n से छोटे होने चाहिए positive integers, and coprime to n, और एन के साथ को प्राइम होने चाहिए। मतलब क्या है, एन के साथ उन numbers की जीसीडी क्या होनी चाहिए जी, वन के इक्वल होनी चाहिए। तो वे हमारे पास क्या बन जाते हैं, फाइव एन के अंदर आते हैं। ठीक है, दैट इज एग्जाम्पल की बात करते हैं, phi two means number of positive integers less than two, two से छोटे होने चाहिए, that are coprime to two, जो टू के साथ जीसीडी वन देते हो, टू के साथ जीसीडी वन किसकी आती है, वन की आती है, ठीक है जी, और टू से छोटा नंबर कौन है, वन ही है। तो मेरे पास फाइव टू की वैल्यू कितनी आ गई, वन के इक्वल आ गई। ठीक है जी, five three means number of positive integers less than three that are coprime to three, तो थ्री से छोटे नंबर होने चाहिए और उनके जीसीडी थ्री के साथ वन होने चाहिए। तो थ्री से छोटे नंबर कौन से हो मेरे पास, वन टू, ठीक है जी, वन की जीसीडी थ्री के साथ वन आती है, टू की जीसीडी थ्री के साथ वन आती है, तो टोटल नंबर कितने हुए, टू हो गए। तो फाइव थ्री के लिए मेरे पास क्या आ गई, टू के इक्वल आ गए। ठीक है जी, और five eight means number of positive integer less than eight that are coprime to eight, तो एट से छोटे नंबर कितने मेरे पास? सेवन नंबर है, one two three four five six seven, ठीक है जी। उनमें से हमें ये देखना है कि हमारे पास जो नंबर कौन से हैं जिनकी जी सी डी एट के साथ वन आती है। तो वन की जी सी डी एट के साथ वन आएगी, टू की जी सी डी एट के साथ टू आएगी, वन नहीं आएगी, तो वो नंबर फाइव एन के अंदर नहीं आएगा, ठीक है जी। फिर थ्री की जी सी डी एट एट के साथ वन आएगी तो वो नंबर हमारे पास आ जाएगा फाइव एन के अंदर। इसी प्रकार से फोर के साथ जी सी डी करेंगे एट की तो मेरे पास फोर आएगी, वन नहीं आएगी। फाइव के साथ करेंगे तो वन आएगी, सिक्स के साथ करेंगे तो टू आएगी और सेवन के साथ करेंगे तो वन आएगी। तो मेरे पास टोटल मिला के कितने नंबर हो गए? चार नंबर हो गए। तो फाइव फोर के फाइव एट के लिए मेरे पास कितनी होगी? फोर के इक्वल हो गई, ठीक है जी। ये हुई हमारे पास यूलर फंक्शन की डेफिनेशन। अब बात करते हैं यहाँ पे next question five twenty five, find all possible values of n. N की वजह से भी पॉसिबल वैल्यू फाइंड कीजिए which satisfy phi n is equal to twenty three, ठीक है जी, which satisfy phi n is equal to twenty three. अब देखो ध्यान से, कुछ बच्चे यहाँ पे सोचेंगे कि वन की जी सी डी ट्वेंटी थ्री के साथ वन है, टू की भी वन है, ट्वेंटी थ्री के साथ थ्री की भी, फोर की भी एंड ट्वेंटी टू तक की, ठीक है। तो आप लिखोगे आंसर ट्वेंटी टू और वो आंसर क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इन्होंने पूछा क्या है, इन्होंने आपसे ये नहीं पूछा कि फाइव ट्वेंटी थ्री निकालो, इन्होंने ये पूछा है phi n is equal to twenty three है, ठीक है। तो एन की कौन सी कौन सी वैल्यू का आंसर ट्वेंटी थ्री बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? ऐसी कोई भी वैल्यू यहाँ पे नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि हमारे पास जो फाई एन होता है, ठीक है जी, एन ग्रेटर देन टू के लिए हमेशा एक इवन नंबर आता है, ठीक है जी, हमेशा क्या आता है? एक इवन नंबर आता है, जबकि ये मेरे पास क्या है? एक ओड नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? There are no possible values of n, there are no possible values of n which satisfies phi n is equal to twenty three, जो इसको सेटिस्फाई करेंगी ऐसे ही हमारे पास कोई भी वैल्यू नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question twenty six, find d of n and sigma of n for n is equal to two seventy के लिए, ठीक है जी। तो बात करते हैं यहाँ पे d of n and sigma of n की। जो डी ऑफ एन है मेरे पास, ये क्या है जी? टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स, जो भी हमारे पास नंबर दे रखा है उसके डिवाइजर्स कितने बनेंगे। जैसे बात करते हैं सिक्स है, उसके डिवाइजर कितने बनते हैं मेरे पास? सिक्स के डिवाइजर होते हैं जी वन टू थ्री और सिक्स, ये सिक्स फोर डिवाइजर होते हैं मेरे पास, ठीक है। तो सिक्स के डिवाइजर मेरे पास फोर आ गए, तो इसको मुझे निकालना है, तो इसको निकालना है, क्या कोई फॉर्मूला भी है? ये तो हमें पता है। अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिख दूँ सेवन ट्वेंटी, इसके डिवाइजर कैसे कैसे फाइंड करेंगे हम, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है जी। पहले वन से डिवाइड करके चेक करेंगे, फिर टू से चेक करेंगे, थ्री से चेक करेंगे, फोर से चेक करेंगे, इस टाइप से चेक करेंगे तो वो हमारे पास हो जाएगा एक बहुत ही लेंथी प्रोसेस, ठीक है। तो उससे बचने के लिए यहाँ पे हम यूज़ करते हैं फॉर्मूला। तो mathematics क्या करता है, टास्क को आसान कर देता है। तो देखते हैं टू सेवेंटी के हम डिवाइजर्स कैसे फाइंड करते हैं और जो डिवाइजर्स आएंगे उन डिवाइजर्स का सम हमारे पास क्या होता है उसको डिनोट करते हैं सिग्मा एन से। जैसे मेरे पास सिक्स था, इसके डिवाइजर मेरे पास ये आए वन टू थ्री सिक्स, इनको ऐड करो, ठीक है जी, three two five six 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 twelve, तो मेरे पास ये बनता है। तो ये तो मेरे पास छोटा नंबर था, अब बड़ा नंबर आ गया टू सेवेंटी या सेवन ट्वेंटी, वे एक हज़ार अस्सी, तो उसका हम कैसे फाइंड करेंगे? क्या उसके लिए हम फैक्टर्स निकालेंगे ऐसे? नहीं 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 नहीं, ऐसा काम नहीं करने वाले हैं हम। क्या करेंगे, समय बचाएंगे। सबको क्या चाहिए, शॉर्टकट चाहिए, मेथड शॉर्टकट हो सर, ठीक है। तो शॉर्टकट की बात करते हैं यहाँ पे। तो मेरे पास दे रखा है n is equal to two seventy. तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, तो इस एन के प्राइम फैक्टर्स करेंगे, ठीक है जी। तो टू सेवेंटी के प्राइम फैक्टर मेरे पास क्या बनेंगे, टू से करेंगे वन, टू से करेंगे थ्री और थ्री से फाइव, फिर मेरे पास फाइव से जाएगा, फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन जा, और थ्री नाइन जा, थ्री थ्री जा, थ्री वन, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ से जो टू सेवेंटी है उसके जो प्राइम फैक्टर आए मेरे पास, वो मेरे पास क्या आ गए, टू एक बार है, ठीक है जी, थ्री की पावर थ्री है, ठीक है, और फाइव मेरे पास है, ये मेरे पास आ गया, ठीक है जी, ओके। इतना काम मेरे पास हो गया है। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, लेट जो पी वन है उस वो मेरे पास टू के इक्वल है, पी टू मेरे पास थ्री के इक्वल है, जो पी थ्री है वो मेरे पास फाइव के इक्वल है। ये मेरे पास क्या है जी, डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके के वन पावर्स की। के वन मान लेता हूँ, टू की पावर कितनी है, वन है, तो वन लिख दिया। फिर के टू, थ्री की पावर कितनी है, थ्री है। फिर के थ्री, फाइव की पावर कितनी है यहाँ पे, वन है, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ डिवाइजर्स की। तो डी टू सेवेंटी ये मेरे पास क्या बन जाएगा, नंबर ऑफ डिवाइजर निकाल लेगा, मेरे पास फॉर्मूला क्या बनेगा जी, ये फॉर्मूला होता है मेरे पास k plus one, k two plus one, k three plus one, ठीक है। ये मेरे पास बनेगा formula k one plus one, k two plus one, k three plus one and so on, right. तो इस टाइप से हम लिख सकते हैं इसको, अदरवाइज मैं इसको यहाँ से मैं डायरेक्ट इसी के अंदर लिख देता हूँ, ठीक है। डी एन मेरे पास क्या नंबर ऑफ डिवाइजर्स है, तो डी ऑफ एन मेरे पास निकलेगा यहाँ से किसके लिए, टू सेवेंटी के लिए, k one plus one, k two plus one, कहाँ तक मेरे पास के थ्री तक है, के थ्री प्लस वन, ठीक है जी। तो के वन की वैल्यू मेरे पास कितनी है, वन, तो वन प्लस वन, फिर के टू के लिए मेरे पास है three, three plus one, k three के लिए वन, वन प्लस वन, तो मेरे पास आएगा यहाँ से टू, थ्री वन फोर और वन वन टू, तो टू फोर जा एट और एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है जी। मेरे पास ये आ गया। जो मेरे पास डिवाइजर्स आए हैं इसके, वो टोटल डिवाइजर सिक्सटीन बनेंगे इसके, ठीक है। आप चाहो तो आप चेक कर सकते हो, वो आपका काम है। अब बात करेंगे हम सिग्मा एन की। ये मेरे पास क्या होता है, सम ऑफ डिवाइजर्स, तो डिवाइजर्स का सम हमारे पास क्या होगा, जो 270 के 16 डिवाइजर्स आए हैं इनका सम हमारे पास कितना बनेगा, हम बात करेंगे अब उसकी। उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है पी वन की पावर जो हमने ये निकाला है K one plus one minus one कर दो अपॉन में पी वन माइनस वन, फिर पी टू की power K two plus one minus one over P two minus one, फिर पी थ्री की power K three plus one minus one over P three minus one. ये हमारे पास बनेगा इसका फॉर्मूला। इस फॉर्मूले के अंदर हमें करना है वैल्यूज़ को पुट, तो वैल्यूज़ को पुट करते हैं जी। तो मैं इस वैल्यू को यहाँ पुट कर देता हूँ, ठीक है। तो सिग्मा ऑफ 270 मेरे पास बनेगा, पी वन मेरे पास क्या है जी 2, तो 2 की power K one plus one, K one plus one की वैल्यू मेरे पास आई है 2 के इक्वल, ठीक है, माइनस वन अपॉन मेरे पास क्या आएगा P one minus one, P one की वैल्यू है 2, तो 2 माइनस वन, ठीक है। फिर उसके बाद पी टू की पावर, पी टू मेरे पास कितना है 3 है, तो 3 की पावर मेरे पास के टू प्लस वन और के टू प्लस वन की वैल्यू मेरे पास आई है 4 minus one upon three minus one. फिर मेरे पास क्या है अगला पोज प्राइम नंबर 5, 5 की power K three plus one, K three plus one की वैल्यू वन प्लस वन टू, तो two minus one upon five minus one, ठीक है, मेरे पास ये आ गया, ठीक है जी। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो टू टू जा फोर माइनस वन अपॉन वन, थ्री फोर जा थ्री की पावर फोर करेंगे तो मेरे पास बनेगा eighty one, eighty one minus one eighty upon two, five की power two twenty five minus one twenty four upon five minus one four, तो ये बनेगा थ्री फोर्टी और ये बनेगा मेरे पास छः। तो यहाँ से मेरे पास इसका आंसर बनता है, हम्म, तीन चौक बा-, तीन चौके बारह, बारह छः बहत्तर, सात सौ बीस। तो मेरे पास जो डिवाइजर्स हैं उनका जो सम आता है उनका सम मेरे पास 720 आता है, ठीक है जी। देखो हमने एक छोटे से फॉर्मूले की हेल्प से अपना काम कितना आसान कर दिया, ठीक है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 27 की। तो क्वेश्चन 27 मेरे पास क्या कहता है जी, evaluate the highest power of 3 dividing 533 factorial. देखो छोटा सा नंबर की बात नहीं की इन्होंने, इन्होंने बात की बहुत बड़े नंबर की जो कंप्यूटर में भी नहीं आएगा, ठीक है। क्यों, मेरे पास क्या है 533 फैक्टोरियल है, ठीक है जी, 533 नहीं है, 533 फैक्टोरियल मतलब 533 मल्टीप्लाई 532 मल्टीप्लाई 531 मल्टीप्लाई 530 एंड सो ऑन 1 तक चले जाओ, इतनी बड़ी कैलकुलेशन हो जाएगी हमारे पास ये, ठीक है। इसके लिए फिर सुपर कंप्यूटर्स होते हैं। तो evaluate the highest power of 3 dividing 533 factorial. तो यहाँ पे बात करते हैं लेट जो मेरे पास एन है वो मेरे पास क्या है जी 533 है, ठीक है, एंड जो पी है मेरे पास प्राइम नंबर है वो मेरे पास क्या है 3 है, ठीक है। तो हम क्या निकालते हैं, एन बाई पी का ग्रेटेस्ट इंटीजर। तो एन बाई पी मेरे पास 533 अपॉन में थ्री, इसका निकालेंगे ग्रेटेस्ट इंटीजर। तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर हमारे पास क्या आने वाला है, इसको थ्री से डिवाइड करो तो मेरे पास बनेगा ये थ्री वन जा थ्री, टू बचे ट्वेंटी थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू बचे ट्वेंटी थ्री, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और टू बाई थ्री। और टू बाई थ्री जो वैल्यू होती है वो मेरे पास जीरो पॉइंट समथिंग होती है, इसमें ऐड होगी तो वन सेवेंटी सेवन पॉइंट समथिंग बनेगा। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर हमारे पास क्या आएगा इसका वन सेवेंटी सेवन। ठीक है जी, अब निकालते हैं एन बाई पी स्क्वायर का ग्रेटेस्ट इंटीजर। तो एन बाई पी स्क्वायर का निकालना मतलब पाँच सौ तैंतीस बटे नौ कर दो, या फिर जो हमने ये निकाल दिया इसको फिर थ्री से डिवाइड कर दो। तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, ये थ्री से डिवाइड करेंगे इसको, सात सात आठ चौदह एक पंद्रह, कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। तो तीन पंजे पंद्रह, दो तीन निम सत्ताईस, तो मेरे पास ये बनेगा जी यहाँ से फिफ्टी नाइन। ठीक है, फिर एन बाई पी क्यूब का ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालते हैं। तो ये मेरे पास फिफ्टी नाइन है जो, फिर इसको डिवाइड करो थ्री से, तो नाइन पाँच थ्री से डिवाइड नहीं होगा कंप्लीट, तो ये बनेगा मेरे पास थ्री वन जा थ्री, टू थ्री सेवन जा ट्वेंटी थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और टू बाई थ्री, तो ये बनेगा मेरे पास यहाँ से नाइन्टी। ठीक है, इतना काम हो गया मेरे पास। इसके बाद एन बाई पी की पावर फोर, ठीक है, तो ये मेरे पास बनेगा जी नाइनटीन अपॉन थ्री, तो ये बनेगा मेरे पास सिक्स वन बाई थ्री, तो ये आ गया मेरे पास सिक्स। फिर एन बाई पी की पावर फाइव, ये मेरे पास सिक्स को डिवाइड करेंगे थ्री से, ये आ गया मेरे पास टू, और टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर टू होता है। ठीक है जी, फिर एन बाई पी की पावर सिक्स करेंगे, ठीक है, तो मेरे पास यहाँ से क्या आ जाएगा टू अपॉन थ्री, और ये मेरे पास बनता है जी जीरो। बस हमें जीरो तक जाना था, यहाँ तक हमारा काम हो गया। अब क्या करेंगे <coughs> अब क्या करेंगे हम, highest power of three, therefore highest power of three dividing by dividing पाँच सौ तैंतीस फैक्टोरियल इज इक्वल टू, वो हमारे पास क्या बनेगी, जो हमने यहाँ पे आंसर निकाले हैं उन सभी आंसर को ऐड करना है। तो फर्स्ट आंसर मेरे पास आया यहाँ से वन सेवेंटी सेवन प्लस सेकंड मेरे पास आया यहाँ से फिफ्टी नाइन प्लस थर्ड मेरे पास आया यहाँ से नाइनटीन प्लस फोर्थ मेरे पास आया सिक्स प्लस ये मेरे पास आया टू प्लस जीरो। इनको ऐड करेंगे तो हमारा इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, इनको ऐड करते हैं तो मेरे पास सात नौ सोलह, सोलह और नौ मेरे पास पच्चीस, पच्चीस और छः इकतीस, इकतीस दो तैंतीस, ठीक है जी, तीन कैरी, सात पाँच बारह, बारह एक तेरह, ठीक है, तेरह और तीन सोलह, एक कैरी, एक और पाँच छः, एक, ठीक है, एक और एक हमारे पास टू, तो मेरे पास इसका आंसर आता है टू सिक्सटी थ्री। ठीक है, तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट मेरे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट।
Question 28 मेरे पास इवेल्युएट म्यू 187, यहाँ पे ये बात करता है मोबियस फंक्शन की, ठीक है जी। तो मोबियस फंक्शन की बात करता है तो करते हैं, देखो कितना आसान क्वेश्चन, कितना प्यारा सा क्वेश्चन, मजा आएगा इसमें करते टाइम। तो यहाँ से मेरे पास 187 है, इसके अगर मैं प्राइम फैक्टर करूँ तो मेरे पास क्या बनेंगे, 7 1 8 और 8, ये 11 से डिवाइड हो जाएगा, 11 से डिवाइड होगा तो मेरे पास ये 17 पे जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ से मेरे पास डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर कितने आए जी, 2 आ गए, ठीक है। डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर 2 आ गए और कोई भी प्राइम फैक्टर मेरे पास स्क्वायर में नहीं आया, मतलब 11 की पावर 2 नहीं आई है, 17 की पावर 2 नहीं आई है। तो यहाँ से मेरे पास जो मोबियस फंक्शन होगा 187 का, वो मेरे पास क्या हो जाएगा, minus one raise to power, जितने प्राइम फैक्टर मेरे पास बने हैं 2 बने हैं तो मेरे पास 2 आएगा, ठीक है जी। तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा इसका, 1 के इक्वल। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। 29 मेरे पास सेम ऐसा ही है, 130 है, 130 के प्राइम फैक्टर करेंगे तो मेरे पास आएगा 2 5 2 पंजे 10 और 13, 13, ठीक है जी। तो देयरफॉर म्यू 130, तो म्यू 130 मेरे पास कितना आएगा, माइनस वन की पावर, प्राइम नंबर कितने मेरे पास डिस्टिंक्ट 3 है, तो यहाँ से मेरे पास आ जाएगा माइनस के 1 के इक्वल, ठीक है जी। यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 30, state Gauss lemma. Gauss lemma को स्टेट करना है, उसकी स्टेटमेंट क्या है, let P be an odd prime, ठीक है जी, पी क्या है, ओड प्राइम नंबर है, and a be an integer co prime to P, ठीक है, ए कोई इंटीजर है जो पी के साथ क्या है जी, को प्राइम है, मतलब उसकी जी सी डी पी के साथ कितनी आती है, 1 के इक्वल आती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना। क्या कहता है, P is an odd prime, P एक ओड प्राइम नंबर होना चाहिए, ठीक है, उसकी जी सी डी पी के साथ 1 आनी चाहिए, ठीक है, integer a and a be an integer co prime to P, जो कोई नंबर होगा उसकी जी सी डी पी के साथ कितनी आनी चाहिए जी, 1 के इक्वल आनी चाहिए, ठीक है। और मेरे पास पी कैसा है, ओड प्राइम है 2 के अलावा, तो if n denotes the number of integers in the set, जो एन है वो क्या डिनोट करता है, नंबर ऑफ इंटीजर्स इस सेट के अंदर, ठीक है जी। नंबर ऑफ इंटीजर इस सेट के अंदर कितने होंगे, पी माइनस के वन बाई टू होंगे, ठीक है जी। यहाँ पे 1 है, 2 है, 3 है, तो लास्ट में क्या है, पी माइनस वन बाई टू है। हुज लिस्ट पॉजिटिव रेजिड्यू, यानी मोड पी मेरे पास क्या हो, greater than P by two हो, देन मेरे पास ए अपॉन पी, ये हमारे पास लेजेंडरी सिंबल, तो is equal to minus one की पावर एन, ये इसके इक्वल होता है, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Show that 3 is a quadratic non residue of 31। तो 3 क्या है, quadratic non residue of 31 है। तो इसकी बात करते हैं, सिंस जो मेरे पास 3 है और 31 है, इसकी जी सी डी मेरे पास कितनी आती है जी, 1 के इक्वल आती है, ठीक है। जी सी डी इसकी 1 के इक्वल आती है तो by Euler's criteria, therefore by Euler's criteria Criteria 3 is a quadratic non residue of 31 if and only if, कब होगा, अगर मेरे पास 3 की पावर p माइनस वन यानी 31 माइनस के one upon two is congruent to minus one mod 31। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो हम कह देंगे जो 3 है वो क्वाड्रेटिक नॉन रेजिड्यू है 31 का। ठीक है जी, तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, ये 31 माइनस वन थर्टी, थर्टी बाई टू फिफ्टीन, तो 3 की पावर 15 मेरे पास क्या आना चाहिए, कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए माइनस वन मोड 31 के। इसको हम नाम देता हूँ इक्वेशन नंबर 1 का। ठीक है जी, हमें ये दिखाना 3 के पावर 15 मेरे पास कितना आता है, माइनस के वन मोड 31, ये मेरे पास आंसर आता है। ठीक है जी, तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो नाउ जो 3 की पावर 3 है वो मेरे पास किसके कॉन्ग्रुएंट होता है, 3 की पावर 3 होता है मेरे पास 27, और 27 मेरे पास क्या होता है जी, 31 से रिड्यूस करेंगे तो मेरे पास आएगा माइनस के फोर मोड 31। ठीक है, बिकॉज 3 की पावर 3 इज इक्वल टू 27। ठीक है, और ये हमारे पास कॉन्ग्रुएंट होता है माइनस के फोर मोड 31 के। ठीक है जी, तो मेरे पास ये आ गया, तो माइनस फोर मोड 31 आ गया 3 की पावर 3 करने पे। अब क्या करते हैं, इसको पावर रेज कर देते हैं, raising equation 2 by the power कितनी, 5, तो 3 की पावर 5 यानी 5 पावर रेज करनी है हमें इसकी। तो 3 की पावर 3 उसकी पावर 5 करेंगे तो मेरे पास आएगा ये 3 की पावर 15, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा माइनस फोर की पावर 5 मोड 31 के। ठीक है जी, ये मेरे पास हो गया। अब 31 से डिवाइड होने वाला नंबर कोई सा मिल सकता है यहाँ से माइनस फोर की पावर 5 से, यस, माइनस फोर की पावर 3 करेंगे तो मुझे नंबर मिलेगा माइनस सिक्सटी फोर। ठीक है जी, माइनस सिक्सटी फोर मिलेगा तो उसको रिड्यूस करूंगा मैं 31 से, तो माइनस सिक्सटी टू, सिक्सटी टू को रिड्यूस करेंगे तो माइनस टू बनेगा, और मेरे पास दो पावर बचेगी तो मेरे पास आएगा 16 मोड 31 के। ठीक है जी, माइनस फोर की पावर 3 करेंगे तो माइनस टू आएगा, माइनस फोर की पावर 2 करेंगे तो ये नंबर 16 आएगा जो कि 31 से छोटा है। तो ये बनाया मेरे पास 16 टू ज़ा माइनस थर्टी टू और यहाँ से आएगा माइनस वन मोड 31। ठीक है जी, तो 3 के पावर 50 मेरे पास क्या आ गया, congruent, congruent to minus one mod 31। ठीक है जी, तो यहाँ पे 31 क्वेश्चन खत्म। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 32, evaluate the Legendre symbol 19 by 23। हमें इसको इवेल्युएट करना है, इसकी वैल्यू में फाइंड करनी है, तो करते हैं फाइंड इसकी वैल्यू। 19 बाई 23 जब 23 से 19 को डिवाइड करेंगे तो मेरे पास जो रिमाइंडर आता है वो आता है माइनस फोर। ठीक है जी, जो minus four upon twenty three आया है मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ टू की पावर टू अपॉन ट्वेंटी थ्री। हाँ जी, इसको ऐसे लिख दिया तो फिर इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ minus one by twenty three और ये मेरे पास टू की power two by twenty three, because मेरे पास जो ए बी अपॉन पी है ये मेरे पास होता है A upon P B upon P. ठीक है, इसकी हेल्प से मैंने यहाँ पे ये लिख दिया। ठीक है जी, इसके बाद minus one by twenty three into one, इसके वैल्यू मेरे पास वन के इक्वल होते हैं बिकॉज टू की पावर टू ट्वेंटी थ्री, इसके वैल्यू वन है, एज मेरे पास टू की और ट्वेंटी थ्री की जी सी डी मेरे पास कितनी आती है जी, वन के इक्वल आती है। ठीक है जी, अब मेरे पास ये बच गया minus one by twenty three, तो इसके वैल्यू मेरे पास कितनी आएगी, इसके वैल्यू आएगी मेरे पास वन के इक्वल। माइनस वन की पावर मेरे पास कैसे, माइनस वन की power twenty three minus one upon two, तो माइनस वन की power twenty three minus one twenty two upon two eleven, तो ये बनेगा मेरे पास माइनस वन। ये कैसा है मेरे पास, because minus one by P is equal to minus one की power P minus one by two, ये होता है मेरे पास फॉर्मूला। तो यहाँ से मेरे पास इस सिंबल की वैल्यू, लीजेंडरी सिंबल की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई जी, माइनस वन के इक्वल आ गई। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों हमारे जो number theory है उसके क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अब हमारी जो दूसरी बुक बची हुई है Trigonometry, उसके क्वेश्चन रहते हैं, उसके क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलेंगे फिर जल्दी ही नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.